नमस्कार दोस्तूं मैं हूँ प्रतीक स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर आज अंडिया के आटो मूबील इंडस्ट्री में एक ऐसा बड़ा बतलाओ एक ऐसी सर्प्राइजिंग चीज देखने को मिली है जिसकी उमीद शायद कभी किसी ने नहीं की थी या फिर कभी किसी ने सोचा नहीं था कि ऐसा भी कभी देखने को मिलेगा अब आप अच्छे से समझ गया हूंगे कि मैं किस बारे में बात कर रहा आज के टाइम पर आटो मूबील इंडस्ट्री में लोग एक ही चीज़ के उपर ज्यादा ध्यान दे रहे हैं और वो है गाडियों की सेफटी और बिल्ड क्वैलिटी अला कि पिछले एक दो सालों में हमने देखा है कि कई सारी कमपनियों ने अपने गाडियों को इंप्रूफ किया है आज के कुछ साल बेले तो फोक्स डेगन श्कॉर डा टाटा महिंदरा ही थी जिनके गाडियां 4 और 5 स्टार रेटिंग आराम से स् पर हिंडाई, सिट्रेन, रेनो जैसी कमपनियां भी अपने गाडियों को मजबूत बना रही है और इनकी गाडियां क्रैस टेस्ट में बहतरी इन परफॉर्म कर रही है आला कि भाई नहीं में एक नाम मारूती सुदुकी के गाडियों को अनसेफ का टैग काफी पहले से मिल अलाकि इस कमपनी की भ्रजा ने फोर इस्टार रेटिंग्स गलोबल अन्ड कैप में स्कोर किये थे और इसी ने पूरे कमपनी की इज्जद बचाई उई इतने रेटिंग्स और इतने स्कोर आज तक किसी भी गाड़ी को नहीं मिला था लेकिन भाई आज कुछ ऐसा हुआ है जो बिलकुल आपको चौंका देगा रिसेंटली ग्लोबल एंड कैप ने छे एर बैक्स और कुछ बेसिक सेफटी फीचर्स के साथ नियू जेनरेशन मारूती सुजुकी डिजायर का क्रैस टेस्ट किया है इस सेडैन को 64 किलो मेटर पर आर के स्पीड से फ्रेंट से बैरियर में लडा कर टेस्ट किया गया है 50 किलो मेटर पर आर के स्पीड में साइट टेस्ट हुआ है और 29 किलो मेटर पर आर के स्पीड में बोल से लडा कर टेस्ट किया गया है और इन तीनों ही टेस्ट में इस गाड़ी ने काफी अच्छा परफॉर्म किया है जिसके स्कोर्स और रेटिंग्स आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मारूती सुजुकी डिजायर ने अडल्ट सेफटी में 31.24 out of 34 points के साथ 5 star rating स्कोर किये हैं और चाइल्ट सेफटी में 39.20 out of 49 points के साथ 4 star rating स्कोर किये हैं और और अगर देखा जाए तो इस गाड़ी को 5 star ratings मिले हैं और इसी के साथ मारूती सुजुकी ने इतिहास लिग दिया है आज तक इनके किसी भी गाड़ी ने इतने रेटिंग से स्कोर नहीं किया थे डिजायर मारूती सुजुकी के तरफ से पहली गाड़ी बनी है जिसने क्रैस टेस्ट में फाइव स्टार रेटिंग से स्कोर किया है यह वाकई में बहुत ही आदा सर्प्राइजिंग है किसी ने भी इसकी उमीद नहीं की थी लेकिन फिर भी यहाँ पर कमपनी तारीफ के लायक है कि उन्होंने इंडियन बायर्स के बारे में सोचा इंडिया के लोगों के बारे में सोचा और अपने गाडियों को मचबूत बनाना स्टार्ट किया और इसमें बहुत बड़ा योगदान आप लोगों का भी है और आपने इन कमपनियों को अनसेफ गाड़िया बनाने के लिए और खराब रेटिंगस स्कोर करने के लिए इतना जातक टे्टीसाइज ना किया हूता और इन पर सेफ गाड़िया बनाने का दबाव न डाला हूता तो शायद इतनी जल्दी ये चीज़ें पॉसिबल नहीं थी तो एक थैंक्स आप सभी के लिए भी बाकी इनके जितनी भी गाड़ियां और आ रही है जितनी भी नई गाड़ियां लाँच की गई है फ्रॉंग्स हो गई, ग्रैंड विटारा हो गई, ब्रेजा हो गई, बलीनो हो गई इन सबसे भी उमीद है कि ये भी ऐसा ही परफॉर्म करेंगी ग्रैंड विटारा का तो मैंने आपको क्रैस टेस्ट दिखाया था जो भारत इनकैप में हुआ था, कहीं से लीक होकर वो मेरे बास आया था और जिसने वो मुझे भेजा था, उसने बताया था कि ये गाड़ी फाइव स्टार है तो उमीद करते हैं इनकी और भी गाड़ियां फाइव स्टार डेटिंग से स्कोर करें ताकि इसमें बैठ कर इंडिया के लोग सेफ रहें बाकि आपका इस पर क्या मानना है? कॉमेंट में जरूर बताएं